ओम शांति। आज आपका निन्यानवे दिन का वरदान, ईश्वरी वरदान में आज परमपिता परमात्मा हमें अधिकारी बनने का याद दिलाते हैं। बाबा कहते हैं, बाबा मतलब पिता, बाबा कहते हैं कि जब तक तुम अपने आप को अधिकारी नहीं मानोगे, तब तक तुम्हारा मेरी शक्तियों और मेरे गुण और मेरे ज्ञान के ऊपर कोई अधिकार नहीं मिलेगा और ना ही तुम्हें वो सारी शक्तियाँ मिल पाएँगी, सारी, सारे गुण मिल पाएँगे जब तक तुम अपने आप को मेरा बच्चा नहीं मानते हो। तो अधिकारी भी वही होता है जो कि अपने पिता को या अपनी माँ को जानता हो। तो इसी तरीके से परमात्मा कहते हैं कि जब तुम मुझे पहचान जाते हो, मुझे जान जाते हो और मेरे गुणों और मेरी शक्तियों को पहचानते हो, उनको स्मृति में रखते हो, तब जाकर के तुम्हें अधिकार मिलता है। लेकिन आजकल की दुनिया किसमें विलीन है? अपने धन, अपने तन और अपने रिश्तेदारों के अंदर ही विलीन हुई हुई है। तो परमात्मा कहते हैं, अगर तुम मुझे अपना माता पिता बंधु सखा नहीं मान सकते और औरों की ही बातों में, औरों की ही साथ और संगत में रहते हो और उन्हीं के साथ में अपने दिल को लगाए पड़े हो तो मुझसे क्या अधिकार पाओगे? तो आइए देखें आज बाबा कहते क्या हैं और इस अधिकार को हम ले कैसे वापस। तो बाबा कहते हैं आज के वरदान में, अधिकारीपन की स्मृति द्वारा, स्मृति याद रहेगी तभी तो अधिकार होगा ना। सर्व शक्तियों का अनुभव करने वाले, अब शक्तियाँ कौन सी उसके बारे में भी हम बात करेंगे। प्राप्ति स्वरूप भव। तो विस्तार में चलें, यदि बुद्धि का संबंध सदा एक बाप से लगा हुआ रहे, अगर बुद्धि मेरी चाहे कुछ भी हो जाए दुनिया में, बुद्धि क्या करती है, निर्णय करती है, है ना। तो चाहे ऊंच नीच हो जाए, चाहे कोई अच्छा बुरा बोले, चाहे धन का आपको किसी चीज का नुकसान हो जाए, लेकिन बुद्धि अगर एक बाप दूसरा ना कोई, एक बल परमात्मा, एक भरोसा परमात्मा, एक निश्चय परमात्मा, अगर उनके ऊपर ही सब कुछ है और उनके साथ में हमारा बुद्धि योग है, मतलब बुद्धि जुड़ी हुई है, हर चीज के उत्तर उनसे, कोई हमें दुखी करे तब भी परमात्मा के साथ में हम लग जाए। एक छोटा बच्चा भी जब होता है, जब डरता है किसी से, तो वो क्या करता है, भागकर अपने पिता के पास में जाता है, है ना, कि वो लड़ने जाता है उसके साथ में जो डरा रहा है उसको नहीं। तो परमात्मा भी कहते हैं कि फटाफट भाग करके मेरी ओढ़ में आ जाओ, मेरी छत्र छाया में आ जाओ, ना कि वहाँ जाकर के लड़ो। तो परमात्मा कहते हैं कि जब तुम मेरी छत्र छाया में आते हो, मुझे अपना पिता मानते हो, तो मेरी जितनी भी दौलत है, संपत्ति है, जैसे एक दुनियावी लौकिक पिता की होती है, वो सारी तुम्हारी बन जाती है। तो परमपिता परमात्मा को हम भक्ति में सोचते हैं कि वो हमें धन देते हैं, हमें वो जायदाद देते हैं, वो हमें हस्बैंड या वाइफ देते हैं, या वो हमें एक घर देते हैं। परमात्मा कहते हैं कि मैं तो ये सारी चीज़ें नहीं देता हूँ, ये तो तुम अपने कर्मों के हिसाब से पाते हो, लेकिन मुझसे तुम्हें शक्ति, गुण, ये सारी चीज़ें पाते हो जिनको तुम इस्तेमाल करके अच्छे कर्म कर करके तुम अपने फल पाते हो। तो परमात्मा कहते हैं कि तुम अपने को मेरा बच्चा पहले मानो तो ही तुम अधिकारी बन पाओगे, तभी तुम सारी शक्तियाँ और सारे गुणों के अधिकारी बन पाओगे। तो यदि बुद्धि का संबंध सदा एक बाप से लगा हुआ रहे तो सर्व शक्तियों का वर्षा, वर्षा मीन्स प्रॉपर्टी, अधिकार के रूप में प्राप्त होता है, है ना। अगर एक बच्चे का भी अपने पिता के साथ में संबंध अच्छा ना हो तो क्या होता है, पिता भी उनको प्रॉपर्टी दे के नहीं जाएगा। तो यहाँ पर भी हमारा अगर संबंध अपने पिता के साथ ना हो लेकिन बच्चों के साथ हो, तो जितने भी हमारे रिश्तेदार हैं, जितनी जो भी लोग हैं, जितनी भी दुनिया है, वो सारे कौन है? वो सारे परमपिता परमात्मा के बच्चे ही हैं। आत्मा अगर समझें तो अगर हमने उनसे रिश्ता बुरा किया, बिगाड़ा, तो हमारा रिश्ता पिता के साथ कैसा होगा, सोचने वाली बात है, है ना। तो परमात्मा कहते हैं कि तुम सब मेरे बच्चे हो, लेकिन तुम्हारा आपस में अगर रिश्ता अच्छा नहीं है, अगर अच्छा नहीं रखा, तो तुम्हारा मेरे साथ भी संबंध अच्छा नहीं हो सकता, और मेरे से भी शक्ति और मेरे से भी प्रेम, सुख, आनंद, शांति, खुशी, ये सारी चीज़ें तुम्हें नहीं मिल सकती। तो पहले अपने आप को आत्मा समझो और उससे रिश्ते अच्छे करो, तब जाकर के तुम्हारी मेरे से प्राप्ति होगी और अधिकार मिलेगा। तो अधिकार लेना भी आना चाहिए ना। तो जो अधिकारी समझकर हर कर्म करते हैं उन्हें कहने व संकल्प में भी मांगने की आवश्यकता नहीं रहती। हर कर्म करते हैं कि मुझे परमात्मा से शक्ति और शांति चाहिए तो मुझे सारे कर्म अच्छे करने हैं, तब जाकर के क्या होता है, हमें मांगने की जरूरत नहीं पड़ती। नहीं तो भक्ति में हम क्या करते हैं, सामने बैठते मूर्ति के या तस्वीर के सामने बैठते हैं, बोलते हैं हे प्रभु शांति दो, हे प्रभु शक्ति दो, हे प्रभु आनंद दो, हे प्रभु खुशी दो, हे प्रभु तरक्की दो। परमात्मा कहते हैं तुम मेरे बच्चे हो तो तुम्हें मांगने की जरूरत नहीं है। भक्त जो भगवान को भगवान कहते हैं और जो ज्ञानी होते हैं वो भगवान को भगवान नहीं पिता कहते हैं। कितना अंतर है भगवान कहना या वाहिगुरु कहना या अल्लाह कहना और एक जगह पिता कहना, तो दोनों में कितना अंतर हो गया ना। तो एक हो गया आपसी संबंध और एक हो गया दूर रख करके संबंध बनाना। तो परमात्मा कहते हैं जब तुम मेरे बच्चे बन जाते हो, मेरे अनुसार चलते हो, तो तुम्हें किसी चीज की कमी नहीं होती है। तुम्हारे कर्म ही तुम्हें ऊंचा उठाते हैं मेरी नजरों में, तो तुम सब चीजों के अधिकारी ऑटोमेटिकली बन जाते हो। तो उन्हें मांगने की आवश्यकता नहीं रहती। यह अधिकारीपन की स्मृति ही सर्व शक्तियों के प्राप्ति का अनुभव कराती है। अब अधिकारी हूँ तो शक्तियाँ क्या है? परमात्मा की क्या शक्तियाँ हो सकती हैं? परमात्मा सारे सृष्टि पर नाटक को देखते हुए भी साक्षी, क्योंकि उनको ज्ञान है कि हर आत्मा अमर अजर अविनाशी है तो कोई मरता ही नहीं है। जिसको दुख हो रहा है वो अपने कर्मों का उसको फल मिल रहा है। जो जैसे कर्म करेगा उसको वैसा फल मिलेगा। परमात्मा कहते हैं, मैं तो किसी को दुख देता नहीं हूँ, ना ही मैं किसी को पनिश करता हूँ। आत्माएँ अपने ही कर्मों के अनुसार मेरे सामने जब प्रकट होती हैं तो मेरे पवित्र स्वरूप को देख करके उनको लज्जा आती है और वो अपने ही पापों का भुगतान करती है। मैं किसी को भुगतान कराता नहीं हूँ, ना ही मैं किसी को कभी भुगतान के लिए कोई पनिशमेंट देता हूँ। वो खुद ही खुद को ही स्वयं नीचे गिराती हैं तो अपने आप ही फल पाती हैं। <clears throat> हाँ मेरे सामने जब आती हैं तो आँखों से आँखें ना मिला पाए, ये आँखों से आँखें ना मिला पाए, ये तो आँखों की बात ही नहीं ऊपर जाकर के। तो ये आँखें जब आँखों से ना मिला पाए परमात्मा के तीसरे नेत्र से, हमारा तीसरे नेत्र ना मिल पाए तो लज्जा आती है और अपने आप को ही पनिश करना पड़ता है। तो परमात्मा कहते हैं तो नशा रहे कि सर्व शक्तियाँ हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। शक्तियाँ कौन सी? सहन करने की शक्ति, किसी की ऊंच नीच की बातों को समाने की शक्ति। फिर हमारे अंदर सब चीजों में अच्छा क्या है, बुरा क्या है, परखने की शक्ति। यानी कि औरों में अच्छा क्या है, बुरा क्या नहीं, औरों में अच्छा क्या है सिर्फ वो, मेरे में बुरा क्या है उसको चेंज करने की शक्ति, और साथ ही साथ निर्णय करने की शक्ति, सामना करने की शक्ति, अपनी कमी कमजोरियों को। औरों को सामना नहीं करना है, औरों का सामना नहीं करना है, उसको मैं ठीक कर दूं, उसको मैं ठीक कर दूँगा, नहीं, अपने आप को ठीक करना, अपने अंदर की कमी कमजोरियों का सामना करना, और फिर संकीर्ण करके रहना, ज्यादा बोलना नहीं, ज्यादा सोचना नहीं, है ना, ज्यादा बुरा देखना नहीं, सब कुछ स्वच्छता में रहना। तो ये सारी शक्तियां, आठ शक्तियां जिनको कि मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डाला हुआ है, वो सारी शक्तियां हमारे अंदर बढ़ती जाती हैं। तो आप इस वरदान को सोचें, आप अधिकारी हैं कि अधिकारी का उल्टा क्या हो जाता है? भिखारी, जो कि माँगता है, धन नहीं, परमात्मा से शांति सुख मांगने वाला, वो भिखारी नहीं बनना है, हमें अधिकारी बनना है। तो आप इसी के साथ में ओम शांति। आपको आज के दिन आपका अच्छा रहे, आप स्वस्थ रहे और शक्तिशाली रहे, परमात्मा की छत्र छाया में रहे। आपका दिन शुभ हो।